Hello students, my name is Vipin and I welcome you all to ixamBee. So students, IBPS AFO के एग्जाम को देखते हुए आज की इस वीडियो में हम Quadratic equation का पार्ट सेकंड कंटिन्यू करेंगे। पार्ट फर्स्ट हम Quadratic equation का पहले इस चैनल पे डाल चुके हैं, आप उस वीडियो को जाके भी जरूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का आपको लिंक मिल जाएगा। तो आज की इस वीडियो में हम सेकंड पार्ट कंटिन्यू करेंगे और इसमें हम जानेंगे कैसे हम रूट्स निकालते हैं। तो लास्ट वीडियो में जो हमने कंसेप्ट देखा था वो भी आपने जरूर देखना है, उसके बाद ही आपको आज का वीडियो समझ आने वाला है। सो Quadratic equation का हम पार्ट सेकंड आज कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन, कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, आपको पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे Quadratic equation से। दो आपके डेफिनेटली जो हमारी लास्ट वीडियो थी, दो क्वेश्चन आपके वहां से पूछे जा सकते हैं, और जो हमारा रूट्स निकालने का क्वेश्चन होता है वो आज की इस वीडियो से पूछा जा सकता है। तो लास्ट तक आपने वीडियो को जरूर देखना है और मैक्सिमम आपने शेयर भी करना है। तो क्वेश्चन क्या है, in the following question two equations are given, you have to solve both the equation and give the answer. तो आपको इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है और आपको बताना है कि x y से बड़ा होगा या x equal और बराबर होगा या x y से छोटा होगा, ये आपको बताना है। और ऑप्शन नंबर फिफ्थ है relation can not be stabilise. तो देखिए कैसे हम इसे सॉल्व करेंगे। देखिए लास्ट वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था कि अगर कोई इक्वेशन इस फॉर्म में है, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है एक, राइट, अगर उसके b coefficient की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है, b coefficient की वैल्यू पॉजिटिव है, तो उसके दोनों रूट क्या होंगे, उसके दोनों रूट होंगे नेगेटिव। ठीक है, मैंने आपको क्या बताया था कि अगर a का कोफिशिएंट भी, b का कोफिशिएंट भी और c का कोफिशिएंट भी अगर सारे पॉजिटिव हैं तो उसकी वैल्यू क्या, उसके रूट्स क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। और अगर इसी इक्वेशन के अगर मैं बात करूं कि इसका b coefficient अगर नेगेटिव है, अगर खाली b वाला कोफिशिएंट नेगेटिव है, यहां पे हमने देखा कि b भी पॉजिटिव है, a भी पॉजिटिव है और c भी पॉजिटिव है, तो दोनों रूट नेगेटिव। अगर b coefficient negative है तो इसके रूट क्या होंगे, इसके रूट होंगे पॉजिटिव। तो डायरेक्ट आप बोल दोगे, अगर जैसे ये y variable में है, सपोज ये इक्वेशन है हमारी a y a y square b y plus c, तो आप डायरेक्ट बोल देंगे कि y is greater than x, क्योंकि ये इसके रूट पॉजिटिव हैं और इसके रूट नेगेटिव हैं, तो पॉजिटिव वाली वैल्यू ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव वाली वैल्यू से क्या होगी, बड़ी होगी। तो ये हमने लास्ट वीडियो में देखा था, ये मैंने थोड़ा आपको रिकैप करा दिया लास्ट वीडियो का, तो वहां पे जाके आप देख सकते हैं, क्लियर आपको सारी चीजें हो जाएंगी। लेकिन अब आप देखेंगे कि इस इक्वेशन के रूट्स तो क्या होंगे, इस इक्वेशन के रूट्स हमारे क्या होंगे, नेगेटिव होंगे, क्योंकि ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव। लेकिन ये जो दूसरी इक्वेशन है हमारी, इसमें हमारी ये वाली प्रॉपर्टी नहीं लग पा रही है, इसमें b भी नेगेटिव है और c भी नेगेटिव है। According to the standard equation of quadratic equation, both the coefficient of y which is, uh, b and यहाँ पे जो हमारी कांस्टेंट वैल्यू है दोनों क्या है, नेगेटिव है। तो फिर हम ये कंसेप्ट हमारा काम नहीं करेगा। अब हमें क्या करना है कि अब हमें रूट फाइंड करने ही करने होंगे। तो देखिए रूट फाइंड करने हम कैसे करते हैं, रूट को फाइंड क्या हमारी अप्रोच होती है, क्योंकि रूट फाइंड करना आपको जरूर आना चाहिए। एक तो बेसिक फॉर्मूला है जो श्रीधराचार्य फॉर्मूला है, That is minus b plus minus under the root b square minus four A C upon two A. तो वहां से आप नहीं करेंगे, थोड़ा लेंथी आपको हो जाएगा। तो देखिए मैं आपको बताता हूं, जैसे आपको इसे फर्स्ट इक्वेशन क्या दे रखी है कि two x square, first equation आपको क्या गिवन है, फर्स्ट इक्वेशन आपके पास गिवन है कि टू एक्स स्क्वायर प्लस के फिफ्टीन एक्स प्लस के twenty eight is equal to zero. अब आप यहां पे समझना जो मैं आपको चीज बता रहा हूं। देखो आपने क्या करना है, आपने जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है टू, और जो हमारी कांस्टेंट वैल्यू है दैट इज ट्वेंटी एट, इन दोनों का आपने प्रोडक्ट करके जो वैल्यू आएगी, इन दोनों का प्रोडक्ट करके, मैं क्या बोला, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट दैट इज टू एंड जो हमारी कांस्टेंट वैल्यू है उन दोनों का प्रोडक्ट करके जो ये वैल्यू आएगी, इस वैल्यू को आपने इस तरीके से फैक्टराइज करना है, मेरे शब्दों को गौर करना, इस वैल्यू को आपने इस तरीके से फैक्टराइज करना है, या तो ऐड करके या सब्ट्रैक्ट करके हमें इस x का कोफिशिएंट मिल जाए। यानी कि 56 को हमें ऐसे टर्म में फैक्टराइज करना है कि उन दो फैक्टर को ऐड करके या उन दो फैक्टर को सब्ट्रैक्ट करके हमें क्या वैल्यू मिले, 15 मिले। तो आप जानते हैं कि एक बात तो अगर आपको डायरेक्ट ये आता है तो आप डायरेक्ट यहां पे सोच पाएंगे कि दो फैक्टर हमारे एक सात है और एक आठ है, तो सिक्स, देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई करके ये वाली वैल्यू बननी चाहिए और इनको सब्ट्रैक्ट करके या इनको ऐड करके हमारा इस x का कोफिशिएंट बनना चाहिए दैट इज फिफ्टीन। तो अगर मैं देखूं कि एट, इसको देखिए इसके फैक्टर क्या क्या हो सकते थे, फोर्टीन और फोर भी हो सकता है, ट्वेंटी एट और टू भी हो सकता है, लेकिन वो वाले फैक्टर हमने लेने हैं जहां पे ये ऐड और सब्ट्रैक्ट करके ये x का कोफिशिएंट बनाए। तो अगर मैं एट और सेवन को ऐड करूं तो मुझे क्या मिलेगा, यहाँ पे फिफ्टीन मिलेगा। मुझे क्या मिलेगा, फिफ्टीन मिलेगा। तो बस यही इसका फैक्टराइजेशन था कि फिफ्टी सिक्स को हमने फैक्टराइज कर दिया सेवन इंटू एट के टर्म में। देखो लेकिन कभी कभी यहाँ पे अगर वैल्यू बड़ी बन जाए ना, यहाँ पे जैसे इन दोनों का प्रोडक्ट करके वैल्यू आ जाए नाइन हंड्रेड फोर या ट्वेल्व हंड्रेड फोर या कुछ ही मतलब बड़ी वैल्यू आ जाए तो फिर फैक्टराइज करना मुश्किल होता है। तो फिर आप क्या करेंगे कि इन वैल्यू को साफ फैक्टराइज कर सकते हैं। देखो इसको मैं आसानी से कैसे फैक्टराइज कर सकता हूं, टू ये क्या है सेवन और ये क्या है फोर, सेवन फोर जो ट्वेंटी एट होता है तो इसको मैं टू टू लिख सकता हूं। तो अब आप इनमें से आपने दो वैल्यू बनानी है ऐसे जो आपका फिफ्टीन बन जाए। तो मैंने देखा कि सेवन और ये आ गया सेवन और इनमें से ये वाला टू, ये वाला टू और ये वाला टू, ये क्या बनाएगा एट। तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स और सेवन और एट फिफ्टीन। तो बस ये आपका पहला काम हो गया। तो आपने यहां पे डायरेक्ट क्या लिखना है इस इक्वेशन के लिए अब कि एक फैक्टर इसका सात और एक फैक्टर आठ, और दोनों आपने प्लस इसलिए लिखे क्योंकि सेवन और एट फिफ्टीन और सेवन और एट का जब आप प्रोडक्ट करेंगे तो टू इंटू ट्वेंटी एट fifty six हमें मिल गया। अब आपने सेकंड स्टेप क्या ध्यान रखना है, ये देखिए आप ये स्टेप आपने ध्यान रखना है जो जो मैं स्टेप बता रहा हूं।
पहला स्टेप तो आपने ये कर लिया। दूसरे स्टेप में आपने क्या करना है कि इन जो आपने फैक्टर निकाले इनका आप साइन चेंज कर देंगे। साइन चेंज का मतलब प्लस से माइनस, माइनस से प्लस। तो इसको करना है आपने माइनस की सेवन और इसको करना है आपने माइनस का एट, राइट। दूसरा स्टेप। थर्ड स्टेप में आपने क्या करना है, यहाँ पे थर्ड स्टेप में, थर्ड स्टेप में बेटा आपने एक बहुत महत्वपूर्ण चीज क्या ध्यान रखनी है कि जो ये एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है ना, इससे आपने डिवाइड कर देना है इन वैल्यू को। तो ये क्या हो जाएगा माइनस की सेवन बाई टू और ये क्या हो जाएगा माइनस के एट बाई टू। तो ये फाइनली जो है इस इक्वेशन के क्या आ गए, फाइनली ये इस इक्वेशन के फैक्टर आ गए। क्या क्या, एक आ गया माइनस की सेवन बाई टू और एक आ गया माइनस के एट बाई टू। तो ये चीज आपने ध्यान रखनी है। पहला मैं आपको इतना इलेबोरेट करके इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको ध्यान रहे। तीन स्टेप हमने करे। पहला स्टेप, इस एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट की मल्टीप्लाई इस कांस्टेंट के साथ, तो टू इंटू ट्वेंटी एट फिफ्टी सिक्स। ये मैंने आपको बता दिया कि आपने इस तरीके से इस 56 को स्प्लिट करना है, फैक्टराइज करना है ताकि ऐड या सब्ट्रैक्ट करके हमें ये वाली वैल्यू मिल जाए। तो आपने क्या करा, सेवन और एट, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स और सेवन और एट फिफ्टीन। तो फिर इस सेवन और एट को, लेकिन साइन का आपने ध्यान रखना है, सेवन और एट ऐड होके क्या हो रहे हैं फिफ्टीन, तो दोनों क्या आएंगे प्लस। सेकंड स्टेप में क्या करना था, इनके साइन चेंज कर दो, minus seven minus eight. Third step में क्या करना है कि जो एक्स स्क्वायर है ना, इसका जो कोएफिशिएंट है उससे डिवाइड कर दो। तो इसका कोएफिशिएंट यहाँ पे टू है, डिवाइड करके आ गया minus seven by two minus eight by two. तो ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन आ गई। अब हम सेकंड इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। अभी तो हमने एक इक्वेशन के फैक्टर निकाले ना, एक्स स्क्वायर वाली के। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस इक्वेशन के फैक्टर निकालेंगे। ये क्या है हमारी y square minus sixteen y minus के थर्टी सिक्स। अब हम इसके फैक्टर निकालेंगे। तो देखिए दूसरी इक्वेशन हमारी है y square minus sixteen y and minus के थर्टी सिक्स। तो यहां पे तो आप डायरेक्ट देख पा रहे होंगे कि ये थर्टी सिक्स है और इसका कोएफिशिएंट एक है, तो ये क्या हो जाएगा छत्तीस। और छत्तीस को आपने इस तरीके से स्प्लिट करना है कि ऐड होके सब्ट्रैक्ट होके माइनस के सिक्सटीन आ जाए। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि कैसे आप स्प्लिट करेंगे, तो देखो ये माइनस का सिक्सटीन है, तो अगर मैं माइनस के एटीन और प्लस के टू ले लूं, माइनस के एटीन और प्लस के टू ले लूं, तो मुझे क्या मिलेगा? तो आपका जवाब होगा सर ये माइनस के एटीन टू जा कितना आ गया हमारा थर्टी सिक्स, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, माइनस के थर्टी सिक्स। प्रोडक्ट आप प्रोडक्ट करके देखेंगे तो माइनस के थर्टी सिक्स और माइनस के एटीन में से अगर आप प्लस टू करेंगे तो आप कितना आएगा माइनस सिक्सटीन। तो अब आपने क्या करना था कि एक बार आपने इसके क्या कर देने थे, साइन चेंज कर देने थे सेकंड स्टेप में, तो ये हो जाएगा प्लस के अट्ठारह और ये हो जाएगा माइनस के दो। तो इस इक्वेशन के फैक्टर के आगे इस इक्वेशन में हमें ज्यादा स्प्लिट करने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि यहाँ पे इस वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट हमारा क्या था, वन था। अगर कुछ और होता जैसे फोर होता तो थर्टी सिक्स इंटू फोर, फिर थोड़ा लेंथी प्रोसेस हो जाता। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये फैक्टर के आगे इसके प्लस के एटीन और माइनस के टू। तो अब हमें लास्ट स्टेप में क्या करना होता है, जब आप फैक्टर निकाल लेते हैं आपको कंपैरिजन करना होता है। तो देखिए एक्स वाले इक्वेशन के फैक्टर क्या क्या है, तो माइनस के थ्री पॉइंट फाइव आप लिख सकते हैं इसे सेवन बाई टू को, और ये हमारा माइनस का फोर है।
जो हमारी y की टर्म इक्वेशन है उसके फैक्टर क्या है, एक प्लस का 18 है और एक माइनस का 2 है। तो आप मुझे एक बात बताओ, अब आपने ये, यहीं पे कंपैरिजन करना है कि x वाली वैल्यूज बड़ी हैं y वाली वैल्यूज बड़ी हैं। और वैल्यूज का मतलब बड़ी का मतलब अगर आप इस 18 को ले रहे हो तो ये 18 इन दोनों से बड़ा या छोटा होना चाहिए, तभी आप बोलोगे कि y is greater than x। अगर ये माइनस टू इन दोनों से बड़ा है तभी आप बोल पाओगे कि ये जो है y जो है कंप्लीटली x से बड़ा है। ये नहीं कि ये वाला जो 18 है ये इन दोनों से बड़ा है लेकिन एक वैल्यू यहां से छोटी है, तो फिर वहां पे आप क्या बोलेंगे कि relation can not be determine या can not be stabilise. दोनों वैल्यू या तो x की या y की, या तो दोनों वैल्यू छोटी हो इन दोनों वैल्यू से, या तो दोनों वैल्यू इन दोनों वैल्यू से बड़ी हो, तब जाके आप बोल पाएंगे कि x is greater than y और y is greater than x। तो यहां पे अगर आप देखेंगे, आप जानते हैं कि अगर मैं 18 के कंटेक्स्ट में बात करूं तो 18 इस माइनस के 3.5 से भी बड़ा है, है कि नहीं है? तो आपका जवाब होगा जी सर। और इस माइनस से भी, माइनस फोर से भी ये बड़ा है, तो ठीक है भाई, 18 जो है, जो प्लस का 18 है, ये दोनों से क्या है, दोनों से क्या है, ग्रेटर है। लेकिन अब आप इसके आधार पे on the behalf of only this value आप ये नहीं बोल सकते कि y is greater than x। ये कंडीशन भी फुलफिल होनी चाहिए कि माइनस टू भी इन दोनों से बड़ा होगा, तभी आप बोल पाएंगे कि yes we can say strictly that is y is greater than x। So अब हम देखेंगे कि माइनस टू क्या इन दोनों वैल्यू से बड़ा है, तो आपको पता होगा कि नेगेटिव में जितनी हमारी वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव में उल्टा होता है, जैसे four is greater than three, तो ये तो प्लस में है, लेकिन अगर मैं नेगेटिव में बात करूं तो ये क्या होगा, ये होगा, मतलब जो छोटी वैल्यू होगी नेगेटिव में वो पॉजिटिव वाली से अगर हम बात करेंगे तो वो क्या होगी, बड़ी होगी। मतलब नेगेटिव में उल्टा हो जाता है, जो छोटी वैल्यू होती है वो बड़ी हो जाती है, जो बड़ी वैल्यू होती है वो छोटी हो जाती है। तो क्या माइनस टू इससे बड़ा होगा, तो आपका जवाब होगा जी सर बिल्कुल बड़ा होगा माइनस थ्री पॉइंट फाइव से। आपने नंबर लाइन तो पढ़ी होगी, इधर जीरो होता है, इधर माइनस वन, इधर माइनस टू, तो ये बड़ा होता है इससे। जबकि अगर हम पॉजिटिव वाले की बात करें तो ये टू बड़ा होता है इससे। तो ये, ये अंतर समझना है आपने। तो ये माइनस इससे भी बड़ा होगा और इससे भी बड़ा होगा। तो हाँ, अब हम बोल सकते हैं कि जो y है, ये y है, ये स्ट्रिक्टली x से बड़ा है, क्योंकि ये 18 भी दोनों से बड़ा है, ये माइनस टू भी दोनों से बड़ा है। तो अब हम बोल सकते हैं कि y is greater than x, या हम बोल सकते हैं कि x is less than y, जो भी आपको दिया हो। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर जो c है that is x is less than y, क्योंकि हम ये बोल सकते हैं ना, ये भी हम बोल सकते हैं कि x, ये भी हम यहाँ पे बोल सकते हैं according to the given question, ये भी हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि y is greater than x, और ये भी हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि x is less than y, दोनों का मतलब एक ही है। तो यहाँ पे आपको कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी आपको दिख रहा है। तो ऑप्शन सी हमारा अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। तो रूट्स निकालने आपने समझने हैं कि कैसे हमने रूट्स निकाले। तीनों स्टेप मैंने आपको एक एक क्लियर करके बताए, आप दोबारा वीडियो देख सकते हैं, राइट। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन हुआ। ये क्वेश्चन आपके पास आ रखा है। तो देखो पहली इक्वेशन क्या हो जाएगी, मैंने क्या बताया, पहला स्टेप, पहला स्टेप बताया एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट और इसकी आप क्या करें, मल्टीप्लाई करें कांस्टेंट की। तो मल्टीप्लाई करने पे भाई ये कितना आएगा, तो आपका जो होगा सर आएगा 54।
अब 54 को आप ऐसे स्प्लिट करें कि क्या बन जाए, 15 बन जाए, क्या बन जाए, 15 बन जाए। तो एक तो अगर आपका बहुत शार्प, आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो आप डायरेक्ट बोल देंगे 9 और 6, लेकिन जब कभी बड़ी वैल्यू आ जाए तो मैंने क्या बताया, इसको आप और छोटा इसे तोड़ो, इसे स्प्लिट करो, तो यहाँ से आप इजीली बना पाएँगे। देखो इन चार नंबरों से हमें दो नंबर बनाने हैं, तो मैं क्या बना पाऊँगा, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री टू जा सिक्स, तो ये दोनों क्या है प्लस के, और नाइन और सिक्स हमारे क्या हो जाएँगे, फिफ्टीन हो जाएँगे। तो देखो हमारे क्या आ गए, प्लस के नाइन और प्लस के सिक्स। दूसरा स्टेप क्या बताया था, दूसरा स्टेप क्या बताया था कि इसके साइन चेंज कर दो। तो जब हम साइन चेंज करेंगे तो साइन चेंज करने पे माइनस का नौ हो जाएगा, ये माइनस का छह हो जाएगा। थर्ड स्टेप क्या बताया था कि कोएफिशिएंट से डिवाइड कर दो, तो दो से डिवाइड करेंगे तो माइनस के नाइन बाई टू और माइनस के सिक्स बाई टू। तो आप देखेंगे ये कितना हो जाएगा, माइनस का फोर पॉइंट फाइव और ये आ जाएगा हमारा माइनस का तीन। तो ये हमारे आ गए पहले वाले इक्वेशन के फैक्टर। दूसरी इक्वेशन हमारी ये वाली है, दूसरी इक्वेशन हमारी ये वाली है। अब दो और पंद्रह को हमें मल्टीप्लाई करना है, तो ये क्या आ जाएगा हमारा तीस, ठीक है, पंद्रह दूनी तीस आ जाएगा नहीं। अब इसको हमें इस तरीके से स्प्लिट करना है कि ग्यारह बन जाए, तो ग्यारह कैसे बनेगा ये, छह और पांच, छह और पांच हमारा क्या बना देगा, ग्यारह बन जाएगा। बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा इलेवन। तो या तो फिर आपकी प्रैक्टिस अच्छी थी या फिर आप इसको और स्प्लिट करते आप थ्री फाइव में, तो यहाँ से देखते एक नंबर बनता छह, एक नंबर बनता पांच, तो दो हमारे नंबर आ जाते हैं यहाँ पे, एक छह और एक पांच। दूसरा स्टेप क्या करना है, दूसरा स्टेप में sign change, minus six minus five, फिर क्या करना है, कोफिशिएंट से डिवाइड। तो कोफिशिएंट से जब हम डिवाइड करेंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, यहां से आप देखेंगे तो एक आ जाएगा माइनस तीन और एक आ जाएगा माइनस के टू पॉइंट फाइव। तो ये हमने क्या कर दिए, दोनों इक्वेशन के रूट निकाल दिए। इतनी स्पीड से आपने रूट निकालने हैं, आप तब निकाल पाएँगे जब आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी, कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाएँगे। तो जो हमारी एक्स वाली इक्वेशन है उसके रूट क्या क्या है, उसके रूट है एक माइनस के फोर पॉइंट फाइव और माइनस के थ्री। जो हमारी वाई वाली इक्वेशन है उसके रूट्स क्या क्या है, एक है माइनस के थ्री और एक है माइनस का टू पॉइंट फाइव। तो आप बताओ मुझे कौन इसमें बड़ा होगा कौन छोटा होगा। तो अगर मैं बोलूं कि माइनस के तीन की अगर मैं बात करूं, माइनस तीन की, आप समझना, देखो यहाँ पे कंपैरिजन करना आपको आना चाहिए। तो ये माइनस का जो थ्री है, ये माइनस का जो थ्री है, ये इन दोनों वैल्यू से क्या है, ग्रेटर इक्वल है। मतलब हम on the behalf of this minus three, ये इन दोनों वैल्यू से क्या है, ग्रेटर इक्वल है। मतलब y is greater equal x इसके, क्योंकि ये तीन के इक्वल भी है ना, तो इक्वल का मतलब ये वाला जो हमारा साइन होता है इक्वल को डिनोट करता है। मतलब ये माइनस थ्री इससे तो बड़ा है और इसके इक्वल है, और ये जो माइनस टू है, माइनस टू पॉइंट फाइव है, ये दोनों से क्या है, ये दोनों से ग्रेटर है। माइनस फोर पॉइंट फाइव से भी ग्रेटर है और माइनस थ्री से भी क्या है, ये ग्रेटर है। तो इसके बिहाफ पे हम बोल सकते हैं कि y is greater than x। तो इसको देखो, इसको हम कौन सा कंसिडर करेंगे कि y is greater equal to x, इसको हम कंसिडर करेंगे y is greater equal to x, या हम ये बोलेंगे कि x is less equal to y। तो कौन सा ऑप्शन आपको दिख रहा है, ऑप्शन फोर्थ आपको दिख रहा है, ऑप्शन फोर्थ हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो कंपैरिजन करना आपको जरूरी आना चाहिए। मैंने क्या बोला कि ये वाली वैल्यू इससे बड़ी है और इसके इक्वल है, तो हम बोलेंगे कि y x से बड़ा भी है और x के बराबर भी है, लेकिन बड़ा तो है, जबकि y, ये वाला y इन दोनों x से क्या है, बड़ा है। तो हम बोल सकते हैं कि जो y है x से बड़ा भी है और x के इक्वल भी है। तो इस बात का यही मतलब होता है कि y जो है x से बड़ा भी है और x से इक्वल भी है। तो ये आपने कंपैरिजन करना आपको जरूर आना चाहिए। तो ये तरीके से आपको अगर रूट्स आप निकाल पाएंगे तो डेफिनेटली फाइव के फाइव क्वेश्चन आप Quadratic equation के एग्जाम में सही करके आ जाएंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, कंसेप्ट आपने समझने हैं, लास्ट वीडियो जो मैंने बताया उसको भी आपने जरूर देखना है। दो क्वेश्चन तो दो क्वेश्चन में तो आपको रूट्स निकालने की जरूरत ही नहीं है अगर आपने वो दोनों कंडीशन देख ली। बाकी अगर आपने रूट्स आपको फाइंड करने की जरूरत पड़े तो मैंने आपको समझा ही दिया है, अगर कहीं पे आपको डाउट होता है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, राइट। छह और पांच ग्यारह हो जाएंगे, पंद्रह दूनी तीस। अगला क्वेश्चन क्या है, इसको आप सॉल्व करेंगे, बताएंगे। देखो इसमें आपको अगर मालूम नहीं होगा ना तो आप क्या करेंगे, ट्वेल्व इंटू सिक्सटी थ्री, तो प्रोडक्ट करके तो आप देखेंगे कि बारह तीन छत्तीस, छह बारह छह के बहत्तर और छह अठहत्तर, तो सेवन एट्टी सिक्स को स्प्लिट करना मुश्किल हो जाएगा। सेवन एट्टी सिक्स के ऐसे फैक्टर करना मुश्किल हो जाएगा जो फिफ्टी फाइव बना दे। फिर हमें क्या आना चाहिए, फिर हमें वो आना चाहिए कि इसको हम कैसे जो है स्प्लिट करें। इसको देखो कैसे करेंगे आप, three into two into two, एक तो ये हो जाएगा, एक इसका क्या हो जाएगा three into three into seven, एक इसका ये हो जाएगा। अब हमने देखो दो नंबर बनाने हैं यहाँ पे, दो नंबर, तो अगर मैं दो नंबर मुझे ऐसे बनाने हैं कि मेरा बन जाए पचपन, दो नंबर इन छह नंबर से, इन छह नंबर से मुझे, इन छह नंबर से मुझे दो नंबर ऐसे बनाने हैं कि मेरा आ जाए माइनस का फिफ्टी फाइव। तो देखो कैसे बनाऊंगा मैं, मैं देखूंगा कि एक ये टू, समझना देखो, एक ये वाला टू, एक ये वाला टू और एक ये वाला सेवन, तो ये कितना बनाएगा चार और चार सते अट्ठाईस, तो एक मैं बनाऊंगा अट्ठाईस, एक मैं क्या बनाऊंगा यहाँ पे, एक मैं बनाऊंगा ट्वेंटी एट। देखो यही यही प्रैक्टिस का गेम है सारा, ट्वेंटी एट। देखो दूसरा क्या बनेगा, थ्री थ्री और थ्री, यानी कि थ्री थ्री जा और थ्री जा ट्वेंटी सेवन। तो अगर मैं अट्ठाईस और सत, ट्वेंटी, ट्वेंटी एट और ट्वेंटी सेवन को ऐड करूं तो मुझे क्या मिलेगा फिफ्टी फाइव। लेकिन ध्यान रखना है यहाँ पे माइनस का साइन है, तो आप बोलोगे सर ये भी माइनस का होगा और ये भी माइनस का होगा। तो अब आप इन दोनों का अगर प्रोडक्ट भी करेंगे तब भी सात सौ छियासी आएगा। अट्ठाईस सत्ते देखो आप सात हासिल लगा कितना, सोलह अट्ठाईस दोनों अट्ठाईस चौरासी छप्पन सेवेंटी एट। तो देखो इनका प्रोडक्ट करके भी आपका यही आएगा, प्रोडक्ट करके भी आपका यही आएगा। तो आप देख पाएंगे कि ये हमारे हो जाएंगे। फिर आपने साइन चेंज करने हैं, फिर कोएफिशिएंट से डिवाइड करना है, फिर आपने सेकंड के लिए भी सेम करना है, तो आप आंसर यहाँ पे बता पाएंगे। तो इस तरीके से आपको करना है, तब जाके आप चीजें सही कर पाएंगे। इस क्वेश्चन का भी आपने आंसर देना है, क्या आपका आंसर निकल के आता है। जरूर आप प्रैक्टिस करेंगे, क्वेश्चन सॉल्व आप जरूर करेंगे। कुछ आपका डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप लिखेंगे कि सर यहाँ पे हमें डाउट है, थोड़ा क्लियर करने की कोशिश करें, तो मैं आपको जरूर क्लियर आपका डाउट करूंगा। ये वाला क्वेश्चन भी है, इसका भी आपने आंसर देना है।
तो ये चीजें आपको ध्यान में रख के चलनी है, तब जाके आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। तो Quadratic equation के अगर आपके पांच क्वेश्चन आते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि पांच के पांच अब आप सही कर पाएंगे, क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने दो क्वेश्चन, जो शुरू के दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं मोस्टली लास्ट की वीडियो से पूछे जाएंगे, और जो तीन क्वेश्चन है वो आज की इस वीडियो से पूछे जाएंगे। तो मैक्सिमम आपने वीडियो को शेयर करना है। एग्जाम ओरिएंटेड कुछ भी आपका डाउट होता है या क्वेश्चन ओरिएंटेड, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, वहां पे आपका डाउट मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें और मैक्सिमम शेयर करें ताकि बच्चों को इस वीडियो के थ्रू हेल्प हो सके। तो wish you very very all the best for your exam. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी उत्साह उमंग के साथ। Thank you for watching.